तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो कि इसमें बेसिकली थोड़ा ध्यान देना, थ्री डी व्यू है, आंखों से नहीं दिमाग से आ, समझना, ठीक है ना। जिसको डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट निकालने नहीं आता उसको ये सवाल में दिक्कत आएगी। एक इलेक्ट्रॉन इधर से आ रहा था, जब इलेक्ट्रॉन इधर से चलता हुआ बहुत दूर से आ रहा है, यहाँ से इन्फिनिटी से समझ लो बहुत दूर से आ रहा है इलेक्ट्रॉन, तो जब पास आएगा, हम सबको पता अगर कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो उसके आसपास, अगर कोई चार्ज पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है तो उसके आसपास क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। तो अगर चार्ज पार्टिकल इधर से मूव कर रहा है अभी वेलोसिटी से, तो जो करंट की डायरेक्शन होगी इसमें इधर को आएगी, करंट इधर से फ्लो होगी इलेक्ट्रॉन के अपोजिट। अब करंट कैरिंग कंडक्टर जो है, current carrying wire magnetic field बनाता है, और राइट हैंड थंब रूल से देखोगे तो इस साइड मैग्नेटिक फील्ड जो ऊपर आएगा वो क्रॉस आएगा, थंब रूल लगा दो, समझ में आया। और जो बाहर ये फील्ड बनाएगा वो आउटवर्ड बनाएगा, बोर्ड के स्क्रीन के प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। ये बात आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक ना। आई होप कि इतना सबको निकालने आता होगा। चलो तो अब जैसे जैसे एक एक लॉजिक तो ये हो गया, दूसरा ये है कि जैसे जैसे ये पास आएगा वैसे वैसे ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इंक्रीज होगा। जब पास आएगा, जब ये जब इलेक्ट्रॉन ये पास आएगा वैसे वैसे जो ऊपर मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस है उसकी वैल्यू इंक्रीज होगी, और जैसे जैसे यहाँ पर आएगा तो जो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम होगी। फिर जब ये दूर जाने लगेगा तो मैग्नेटिक फील्ड जो क्रॉस थी उसकी वैल्यू कम होने लगेगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन दूर जा रहा है, ठीक है। उसी तरह से नीचे भी वैल्यू जो है मैग्नेटिक फील्ड की डिक्रीज होगी, ठीक है ना। और जब यहाँ पर होगा तो इस कॉयल से जो एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड नीचे वो मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड होगी, फिर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे यहाँ पे कम होने लगेगी, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड धीरे धीरे इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कम होने लगेगी, ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अगर इतनी सी बात समझ में आ गई तो हम सबको पता है कि जब कभी भी जब ये इलेक्ट्रॉन जब जब इलेक्ट्रॉन पास आएगा, यहाँ से पास आएगा तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बढ़ेगी, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बढ़ेगी जो क्रॉस वाली है। तो ये जो कॉयल है वो ऐसा मैग्नेटिक फील्ड ये नहीं चाहेगा ना मेरे से मैग्नेटिक फील्ड बने, तो जो क्रॉस है अगर वो बढ़ रहा है तो जब पास आएगा तो ये उसके अपोजिट मतलब बाहर की बाहर की डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। तो जब बाहर की डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा तो राइट हैंड कर्ल को घुमा दो, थंब को बाहर रख दो, समझ रहे ना, थंब को थंब को बाहर रख दो और फिंगर को कर्ल कर दोगे तो जो करंट है इसमें ऐसे यहाँ से फ्लो होगी।
समझ में आ रहा है? जब करंट ऐसे आएगी तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा तो उस बढ़े का इस कॉइल अपोज करेगा, बाहर की डायरेक्शन में इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। तो राइट हैंड थंब बाहर रख तो कर्ल को घुमा दोगे तो जो जब पास आएगा, जब इस पास आएगा तो करंट इसमें फ्लो होगा anti clockwise, anti clockwise. ये बात समझ में आया? जब पास आएगा तो। लेकिन जब दूर जाएगा, ठीक है ना, जब दूर जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड इसी से जो मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस वाली है उसकी वैल्यू कम होगी, तो ये कॉइल कभी नहीं चाहेगा मेरे से वैल्यू कम हो, तो जो इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड है, इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है, वो क्रॉस ही बनाएगा, इंक्रीज करना चाहेगा उसको। तो थंब को, राइट हैंड थंब को अंदर रख दो और कर्ल को घुमा दोगे तो इसी में करंट जो है वो क्लॉकवाइज आ जाएगी। तो जब, हाँ, जब अवे जाएगा, दूर जाएगा, तो इसमें जो करंट है वो क्लॉकवाइज आएगा, क्लॉकवाइज आएगा, ठीक है ना, क्लॉकवाइज आएगा। तो अगर यहाँ से क्लॉकवाइज आएगा मतलब ये होगा current will reverse in direction, मतलब ये अपना ए ऑप्शन सही है, ठीक है ना। Thank you.